आज हम बनाने जा रहे हैं भरी मिर्ची का ठेचा और ये किसी भी पराठे के साथ रोटी के साथ जब आपको चटपटा खाने का मन है तो जरूर बना कर खाएए ये देखे मैंने आधा कप मुफली ली है जो कच्ची है मार्केट में मिलती है ये बारा से पंद्रा लेसुन का लिया है छे साथ मिर्च है और ये लिया हमने थोड़ा सहरा धनिया बस दो टेबल स्पून के करीब नमक स्वाथ के अनुसार डालेंगे और ऑलिव ऑईल हम यूज करने वाले ता ये स्टार्ट करते हैं यम इसी रेसिपे तो सबसे पहले हम दो चम्मच यानि टू टी स्पून डाल रहे हैं और अब हम डाल रहे हैं इसमें यहरी मर्ची अब हम इसमें डालेंगे लैसुन लैसुन की कलियां भी हम अच्छे से इसको चटकने देंगे भूनेंगे स्लो गैस पेस को करेंगे और बहुत जल्दी बनती है साथ ही हम डाल देंगे ये इसमें मूंपली ताकि अच्छे से रोश हो जाएं हमारा ओयल थोड़ा ज्यादा मुझे लग रहा है आप एक अज पर इसको पकाएंगे रोश करेंगे आप इसको तबे पर भी बना सकते हैं बट मुझे कंफटिब लगा चलो व्राइपन में बना लेते हैं बट तबे पर भी आप इसको रोश कर सकते हैं ये देखे ये भून गई है मैने वीडियो जादा लबी ना हो इसलिए आपको लगातार चलाते हुए हमने इसको अच्छे से भून गया है तो अब हम ठंडा होने का इंतजार करते हैं क्योंकि हम इसको फिर कोटना है उसमें हम नमाग धराधनिया और नीबू एड़ करने वाले हैं और यह पूरा नीबू का ना हम रस निकालेंगे पूरा ही डलेगा इसमे इसको फैने ना मेरे पास यह थोड़ा चोटा है कूटने वाला तो फहले थोड़ा-धोड़ा डालेंगे आप चाहें से मिक्सिमें भी दर्दरा कर सकते हैं बढ़ हम थोड़ा-धोड़ा डालके कूटेंगे इसको इसमें थोड़ा डालेंगे धनिया नमक स्वात के नुसार यह थोड़ा और कम कर लेंगे हम क्योंकि नहीं तो बाहर निकलेगा और इसमें कूटने की कोशिश करते हैं यह देखें बाहर ना निकले ना तो हाथ से आप इसको थोड़ा कवर कर लो ताकि यह कूटे कूटना हुआ ना बाहर से उच्छेन इस तरह से हम इसको कूट लेते हैं और फिर आपको दिखाते हैं दिखी कूटना शुरू हो गया इसमें हमें ना पानी नहीं डालना तो बस नीबू हम अच्छे से निचोड देंगे इसके अंदर और इस समय वैसे आप टेस्ट करके देख लो कि कितना खट आपको चाहिए बट बहुत बहुत यह मी लगता है मिर्ची आप और ज्यादा डाल सकते हैं मुंपली का फ्लेवर बस इसको फाइनल टच और देना है बहुत बढ़िया और आप मिक्सी में जल्दी करना है तो दर-दरा पी सकते हैं यह देखिए यह आपको पास से दिखाओ मैं कुछ इस तरह का दर-द बहुत अच्छा और ज्यादा हरी मिर्ची डालेंगे तो हरा कलर हो जाएगा आगे करते हैं इसकी प्लेटिंग तो देखिए है ना यह मी और मैंने टेस्ट करके देखा है क्या चटपटा है बहुत बढ़िया बना है आप जरूर इस तरह से ट्राइब कीजिएगा थोड़े